अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, बुरहान मुंबई महानगर पालिका के वीटीसी क्लास में मैं आप तमाम ही बच्चों का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। आइए हम अपने लेसन की तरफ बढ़ते हैं।
अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आज आप लोगों के सामने फिर हाज़िर हुआ हूँ एक नए सबक के साथ। आज हम जमात हफ्तुम के मज़मून तारीख़ का तेरहवां सबक Maharashtra की समाजी ज़िंदगी, इस सबक से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। इस सबक में हम Maharashtra के लोगों की ज़िंदगी और शिवाजी महाराज ने किस तरह से यहाँ के हालात बदले, लोगों की ज़िंदगी में किस तरह से बदलाव आया, उनके रस्म रिवाज, त्यौहार व तकारीब, खेल कूद, फ़ुनून लतीफ़ा, इन तमाम चीज़ों के बारे में जो है तो आज इस सबक में मालूमात हम देखेंगे। यहाँ पर हमें कुछ अहम बातों का समझना पहले बहुत ज़रूरी है कि शिवाजी महाराज ने जो हुकूमत Maharashtra से शुरू की थी वो हुकूमत धीरे धीरे पूरे भारत में जो है तो फैल गई। छत्रपति शिवाजी महाराज का कायम करदा हिंदवी स्वराज रियाया की हुकूमत थी, यानी इस स्वराज में रियाया जो थी, जो आवाम थी, जो पब्लिक हम जिसे कहते हैं, उन्हें काफ़ी जो है तो अहमियत हासिल थी और इनकी ही फलाह बहबूद के लिए, जुल्म व ज़्यादती और नाइंसाफ़ी की रोकथाम के लिए Maharashtra धर्म का तहफ़्फ़ुज़ स्वराज के क़याम का आला तरीन मकसद था। यानी इस स्वराज को कायम करने का जो मकसद था वो यही था कि लोगों के ऊपर जो जुल्म ज़्यादती होती है और जो नाइंसाफ़ी होती है उसको रोकना। शिवाजी की, शिवाजी महाराज की मौत के बाद पूरे भारत में मराठा हुकूमत की तौसी हुई और 150 साल तक मराठा हुकूमत जो है तो कायम रही Maharashtra और पूरे भारत में। ये तमाम बातों को जो है तो हमें ध्यान में रखते हुए सबक के आगे हिस-, अगले हिस्से को जो है तो देखना रहेगा।
यहाँ हम देखेंगे पहले समाजी हालत। देही सतह पर यानी देहात की सतह पर, जैसा कि आप लोग तस्वीर में देख रहे हैं, ज़राअत का जो है तो काम होता था, यानी ज़राअत पर मबनी जो है तो काम किए जाते थे और जो भी पैदावार होती थी वो इन खेतों में होती थी। गांव की हिफाजत की जो ज़िम्मेदारी थी वो पाटिल की थी। आप लोग तस्वीर में पाटिल या कुलकर्णी को भी जो है तो देख सकते हैं कि जो गांव की ज़िम्मेदारी थी वो इनके हाथों में थी और पाटिल को और कुलकर्णी को जो ये काम करते थे, गांव की हिफाजत की जो ज़िम्मेदारी इनके ऊपर थी, ये जो काम था, इनको इसके बदले में ज़मीन वगैरह इनामात दी जाती थी। साथ ही साथ टैक्स का भी जो है तो कुछ हिस्सा दिया जाता था। इनकी ज़िम्मेदारी जो है तो महसूल वसूल करना भी थी, यानी जो खेत में काम करते थे उनकी जो पैदावार होती थी उसका कुछ हिस्सा सरकार को या जो उस वक्त हुकूमत थी उनको देना जो है तो ज़रूरी था। तो कुलकर्णी या पाटिल खेत में किसानों से जाकर उनकी पैदावार का कुछ हिस्सा ले लेती थी, इसे महसूल कहते थे। इसी तरह बलूतादारी सिस्टम भी उस वक्त चलता था। बलूतादारी सिस्टम यानी कि अनाज के बदले कोई दूसरी चीज़ देना या अनाज के बदले अनाज लेना। जैसे अगर किसी के खेत में चावल की काश्त हुई है तो गेहूं वाला गेहूं देकर चावल ले ले और चावल देकर गेहूं ले ले। इस तरह अनाज का अदली बदला अपनी ज़रूरत के मुताबिक होता था। इसे बलूतादारी सिस्टम कहा जाता था। देहातों में पेशे दो हिस्सों में बटे हुए थे, एक सियाह और एक सफ़ेद। सियाह पेशे वाले किसान और सफ़ेद काम करने वाले सफ़ेद पेशी कहलाते थे। गांव के तमाम मामलात आपसी समझ बूझ से अंजाम देने और मुश्तरका ख़ानदान के निज़ाम पर काफ़ी ज़ोर दिया जाता था। मुश्तरका ख़ानदान यहाँ पर आप लोगों को नज़र आ रहा है, जिसमें सभी लोग शामिल होते थे, छोटे बच्चे, बड़े लोग, दादा दादी, नाना नानी और अब्बू अम्मी, लड़का लड़की, तमाम लोग मिलकर एक जो है तो ख़ानदान बनता था। इसे मुश्तरका ख़ानदान कहते थे और ये लोग सब मिलजुल कर रहते थे। तो ये थी वहाँ की समाजी हालत, किस तरह से थे आप लोगों को समझ में आ गया होगा अभी।
देखो, यहाँ पर एक लड़का क्या कह रहा है, क्या आप जानते हैं? क्या जानना है हमें देखना है। गांव में लोहार, बढ़ई, कुमार, सुनार वगैरह बलूतादार हुआ करते थे। ये बलूतेदार मुबादला कारी का काम किया करते थे। जैसे मैं आप लोगों को अभी समझाया था कि बलूतादारी यानी किसे कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, गांव में लोहार है, वो किसान से अनाज ले लेगा और उसे लोहे की कुदाल वगैरह जो ज़राअत में काम आते थे औज़ार, तो वो दे देगा। बढ़ई भी ऐसे ही करेगा, कुमार मिट्टी के बर्तन देकर जो है तो किसान से कोई अनाज ले लेगा या लोहार से कोई चीज़ ले लेगा, सुनार से कोई सोना लेकर जो है तो उसे मिट्टी के बर्तन दे देगा, अनाज देकर जो है तो सोना ले लेगा। ये ऐसी चीज़ें जो है तो आपस में लेन देन ये लोग किया करते थे अपनी ज़रूरत के मुताबिक। इसे ही जो है तो बलूतादारी कहते थे या मुबादलाकारी भी कहा जाता था। अब हम देखेंगे वहाँ के रस्म रिवाज कि उस वक्त वहाँ के रस्म रिवाज कैसे थे, क्या क्या थे। उस अहद में बचपन की शादी, जिसे बाल विवाह कहते थे, जब बच्चे छोटे होते थे तभी उनकी जो है तो शादी कर दी जाती थी। एक से ज़्यादा बीवियों का यानी कसीरुल अज़दवाजी का रिवाज था। एक आदमी कई कई बीवियां जो है तो रखता था, यानी उनसे शादी जो है तो वो करता था। बेवाओं की दोबारा शादी की मिसालें भी मिलती हैं। अगर किसी औरत की शादी हुई है और उसके शौहर का इंतकाल हो गया है तो वो दूसरी शादी उसकी करा दी जाती थी। ये भी जो है तो वहाँ पर देखने में आया था। मरने के बाद इंसान के जिस्म को जलाने, उसकी तदफीन करने यानी उसे ज़मीन में जो है तो दफन करने और डुबोने का तरीका यानी पानी में उसे डाल देने का, ये तमाम तीनों तरीके जो है तो उस वक्त दिखाई दिए थे, यानी ये इस्तेमाल इनका किया जाता था। छोटी मोटी बातों पर लड़ाइयों का आगाज़ के लिए मुहूर्त निकाला जाता था। ख्वाबों और शगुनों पर लोगों का यकीन था। किसी देवता या सय्यारे का अज़ाब नाजिल ना हो इसलिए इसकी इबादत की जाती और खैर खैरियात की जाती थी।
इल्म नुजूम पर लोगों का भरोसा था, साइंसी तर्ज फ़िक्र की कमी थी और इलाज से ज़्यादा तावीज़ गुंडों को अहमियत हासिल थी। यानी ये तमाम चीज़ें जो है तो उस वक्त की जाती थी, जो यहाँ पर अभी मैं बताया हूँ। अब हम यहाँ पर लोगों का रहन सहन देखेंगे कि लोग किस तरह से यहाँ पर रहते थे, उनकी ग़िज़ा क्या थी, ये तमाम चीज़ें जो है तो यहाँ पर हम देखेंगे। लोगों की अक्सरियत देहातों में रहा करती थी। देहात यानी कि गांव, जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं, गांव के एक घर की जो है तो तस्वीर आप लोगों को नज़र आ रही है। इसी तरह ये गांव जो है तो खुद कफील थे, यानी ये खुद अपनी चीज़ें जो है तो बना लेते थे, ज़रूरियात की चीज़ें। सिर्फ नमक दूसरे मुकामों से दरामद किया जाता था, यानी नमक के लिए जो है तो सिर्फ दूसरी जगह से नमक लाया जाता था। किसानों की ज़रूरियात महदूद थी, यानी कुछ ख़ास ज़रूरियतें नहीं, ज़रूरत ज़रूरियात नहीं थी इन लोगों की, कम ही ज़रूरतें ये जो है तो रखते थे। किसान अपने खेत में गेहूं, जवार, बाजरा, नाचनी, मकई, चावल, इन तमाम फसलों को जो है तो उगाया करता था। रोज़मर्रा की ग़िज़ा में रोटी, प्याज, चटनी, खुश्क अशिया, ये तमाम चीज़ें वो इस्तेमाल किया करता था। और आपसी कारोबार में अजनास के तबादले का तरीका राइज था, जैसे मैं बलूतादारी सिस्टम आप लोगों को बताया हूँ। गांव में घर सादा और मिट्टी ईंट से बनाए जाते थे, जैसे कि मिट्टी का घर आप लोग देख रहे हैं। और साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें जो है तो गांव में थी, जो हम आगे देखेंगे। शहरों में एक मंजिला या दो मंजिला हवेलियाँ हुआ करती थी उस वक्त। और अमीरों की ग़िज़ा में चावल, दाल, चपाती, सब्जियां, कचूमर और दूध से तैयार की हुई अशिया, दही वगैरह, ये तमाम चीज़ें जो है तो इस्तेमाल होती थी। और ये लोगों में कपड़ा जो है वो धोती कुर्ता, अंगरखा और पगड़ी वगैरह मर्दों के लिबास हुआ करते थे। औरतें साड़ी चोली पहना करती थी। तो ये इनका लिबास और खाने के बारे में मालूमात है।
अब हम देखेंगे इनके त्यौहार और तकरीबात कि ये लोग कौन कौन से त्यौहार मनाते थे उस वक्त, कौन कौन से प्रोग्राम और तकरीबात ये लोग जो है तो किया करते थे। जैसे आज हम त्यौहार मनाते हैं, उस वक्त भी बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते थे। पहला हम देखेंगे यहाँ पर लोग जो है तो कौन से त्यौहार मनाते थे। गुड़ी पाड़वा, ये त्यौहार लोग जो है तो मनाते थे। नाग पंचमी, बैल पोला, जिसमें बैल को सजाते हैं किसान लोग, और नाग पंचमी में नाग की जो है तो उसकी पूजा की जाती है, उसको दूध वगैरह पिलाया जाता है, ऐसा जो है तो किया जाता है। दशहरा, दशहरे में भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर तस्वीर में कि जो है तो रावण को जो है तो जलाया जाता है। दिवाली, दिवाली में जो है तो दिए लगाए जाते हैं, रोशनी का इंतज़ाम किया जाता है। मकर संक्रांत, मकर संक्रांत में जो है तो पतंगे जो है तो उड़ाई जाती है। होली में रंगों से खेला जाता है। ईद उल फ़ित्र तो आप लोग जानते हैं, ईद उल फ़ित्र में हम ईदगाह जाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। और ईद उल अज़हा, ईद उल अज़हा में हम अल्लाह की खुशनुदी के लिए और अपने ये अल्लाह की खुशनुदी के लिए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को निभाने के लिए जो है तो हम कुर्बानी का जो है तो अंजाम देते हैं। इसी तरह पेशवाओं के अहद में गणेश उत्सव बड़े पैमाने पर मनाया जाता है, उस वक्त मनाया जाता था। लोग इसे अपने घरों में मनाते थे। चूँकि पेशवा खुद गणेश भक्त थे, इसलिए इस त्यौहार को काफ़ी अहमियत हासिल थी। हर साल भाद्रपद चतुर्थी से अनंत चतुर्दशी तक ये तकरीब जारी रहती थी। दशहरा साढ़े तीन मुहूर्तों में से एक होने की वजह से लोग अपने अच्छे कामों का आगाज़ दशहरा से ही किया करते थे। इसी दिन असलाह और हथियार की पूजा की जाती थी और गांव की सरहद, गांव की सरहद पर उसको पार की जाती थी। एक दूसरे को आपटा की पत्तियां दी जाती थी। दशहरे के बाद मराठे मुहिम पर निकलते थे। दिवाली में बलि प्रतीत और भाव बीज खुसूसी तौर पर मनाए जाते थे। देहातों और गांव में जात्राएं मुनक्किद की जाती थी, जिसमें कुश्तियों के दंगल, गुड़ी पाड़वा के दिन गुड़ी एक लंबी लकड़ी को कपड़े से लपेटकर इस पर आम के मोर सजाकर साल के पहले दिन दरवाजे पर ऊंची जगह बांधते थे।
ये त्यौहार मनाए जाते थे। नाच गाना, दफ बजाना, गीत, खेल, तमाशे, प्रोग्राम, नाटक, ड्रामे, ये तमाम चीज़ें जो है तो उस वक्त की जाती थी। जैसा कि यहाँ पर अभी बताया गया था कि जो गणेश उत्सव है, वो भी जो है तो यहाँ पर बड़ी धूमधाम से जो है तो मनाया जाता था। साथ ही साथ दशहरा में जो रावण को जो है तो जलाया जाता था, भाव बीज में बहन जो है तो अपने भाई को जो है देखो, यहाँ पर तस्वीर में आप लोगों को नज़र आ रहा है। और भाई भी जो है तो अपनी बहन को कुछ गिफ्ट वगैरह इस त्यौहार में देता है। साथ ही साथ और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखो, खेल वगैरह में दिख रहा है आप लोगों को, कुश्ती की जा रही है, दो पहलवान जो है तो आपस में लड़ रहे हैं। तो ऐसे तफरी के जो है तो बहुत सारे मौक़े जो है तो यहाँ पर किए जाते थे। और आप लोग तो देख चुके हैं वो लंबी लकड़ी को जो है तो बांध कर दरवाजे पर सजाया जाता था। और आप लोगों को पता होगा मेला यात्राएं जो है तो गांव में निकलती है, मेला तो यहाँ शहरों में भी जो है तो निकलते हैं, उनका इंतज़ाम किया जाता है, लोग उसमें जाते हैं और नई नई मुख्तलिफ़ चीज़ें जो है तो ख़रीदते हैं। इसी तरह आप लोग नाच गाना और गीत वगैरह को भी जानते होंगे, डांस वगैरह को, नाटक ड्रामे वगैरह भी आप लोग टीवी पर देखते हैं। उस वक्त तो टीवी नहीं थी, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो है तो ड्रामे वगैरह जो है तो किए जाते थे। नाच गाना भी होता था, दफ की तान पर गीत भी होते थे, मुख्तलिफ़ खेल भी जो है तो खेले जाते थे। ये तमाम चीज़ें जो है तो उस वक्त की जाती थी। अब हमें उस वक्त की तालीम के बारे में जो है तो देखना है। इस ज़माने में मदरसों और पाठशालाओं पर मुश्तमिल निज़ाम तालीम जो है तो राइज था। जैसा कि आप लोग तस्वीर में देख रहे हैं कि मदरसों में और पाठशालाओं में जो है तो तालीम जो है तो दी जाती थी। लिखने पढ़ने और हिसाब किताब की तालीम पर ज़ोर दिया जाता था और उसको घर में ही जो है तो पढ़ाया जाता था। यानी कि बेसिक जो तालीम थी उन ता, उस तालीम पर जो है तो ज़ोर दिया जाता था, बुनियादी तालीम पर। कारोबार और आम मामलात लिखने के लिए मोड़ी रस्मुल ख़त का इस्तेमाल किया जाता था। आप लोग जो है तो मोड़ी लिपि यहाँ पर देख सकते हैं तस्वीर में नीचे की साइड, जिसमें आप लोगों को नज़र आएगा कि मोड़ी लिपि किस तरह होती थी। इस रस्मुल ख़त में इस तरीके तहरीर में जो है तो तहरीर की जाती थी उस वक्त।
अब हम देखेंगे उस वक्त का नक़ल हमल, यानी नक़ल हमल जो है तो किसे कहते हैं, पहले हमें ये मतलब को जो है तो समझना ज़रूरी है। नक़ल हमल का मतलब होता है कि सामान को एक जगह से लेकर एक जगह से दूसरी जगह जो है तो जाना या सामान को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना। तो किस तरह से सामान एक दूसरी जगह जाता था और हम खुद भी जो है तो लोग उस वक्त के खुद भी कैसे एक दूसरी जगह एक से दूसरी जगह जाते थे, इसे ही जो है तो नक़ल हमल कहा जाता था, कहते हैं। तो बहुत सारे जो है तो रास्ते थे, घाट का इस्तेमाल देखो आप पहली तस्वीर में देख रहे होगे, घाट जो है तो बनी हुई थी पहाड़ों के बीच में से, तो वो उसे घाट कहते हैं, वो जो है तो रास्ता था, वहाँ से लोग जाते थे। नदियों पर ब्रिज बनाकर, पुल बनाकर भी उस वक्त जो है तो आना जाना होता था। इसी तरह बैलगाड़ी का इस्तेमाल होता था। साथ ही साथ नदियों में कश्तियाँ वगैरह भी जो है तो चलाई जाती थी। ऊँट से भी जो है तो बहुत सारे काम लिए जाते थे। बैलों का भी इस्तेमाल होता था। और किसी चीज़ को पहुंचाने के लिए जैसे खतूत की तरसील के लिए जो है तो ऊँटों का और कासिदों से जो है तो जो बैठा हुआ है कासिद उसके ऊपर, उनसे जो है तो इस्तेमाल, उनका इस्तेमाल किया जाता था। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो नक़ल हमल में आती है। अब हम देखेंगे उस वक्त के जो है तो खेल कूद। खेल कूद हर दौर में जो है तो काफ़ी मशहूर हुए हैं और हमेशा जो है तो वो रहे ही हैं। आज भी जो है तो हम बहुत सारे खेल जो है तो खेलते हैं स्कूलों में, घर पर, है ना, हर जगह जो है तो खेल खेले जाते हैं। तो यहाँ पर भी जो है तो बहुत सारी तस्वीरें जो है तो आप लोगों को नज़र आ रही हैं, जिसमें पहली तस्वीर में आप लोग देख सकते हैं कुश्ती दंगल हो रहा है, ये भी एक खेल था उस वक्त। इसी तरह डंड बैठक किसे कहते हैं वो बताया गया एक तस्वीर में। आज के आदमी, आज के दौर का आदमी है वो, सिर्फ इसलिए बताया गया है कि आप लोग जो है तो उसे देख सकते हैं डंड किसको कहते हैं, डंड बैठक किसको कहते हैं। और दूसरी तस्वीर में, तीसरी तस्वीर में जो तो पुराने दौर में डंड बैठक किया जा रहा है। इसी तरह लाठी, देखो लाठी से जो है तो ये लोग खेल रहे हैं एक दूसरे से, ये एक दूसरे को मार नहीं रहे हैं बल्कि खेल रहे हैं। इसी तरह कबड्डी, कबड्डी भी जो है तो भारत का Maharashtra में मराठा हुकूमत का बहुत पुराना जो है तो ये कबड्डी का जो है तो यहाँ पर खेल खेला जाता है। और साथ ही साथ खो खो, खो खो को भी जो है तो ये देखो बच्चे लोग आखिरी तस्वीर में जो है तो खेल रहे हैं, तो खो खो भी जो है तो बहुत खेला जाता था। इसी तरह मलखाम्ब, मलखाम्ब की तस्वीर भी जो है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि एक खंबे के ऊपर देखो कितने लोग जो है तो चढ़कर कमाल दिखा रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें, इसके अलावा चौसर, गंजफा, शतरंज, ये खेल भी जो है तो उस वक्त खेले जाते थे।
हाँ, ये देखो मलखाम्ब की तस्वीर दिख रही है आप लोगों को, उधर तस्वीर बताना मैं भूल गया। ये मलखाम्ब की तस्वीर है जिसमें कुछ लोग जो है तो एक दूसरे से कमाल बता रहे हैं ऊपर चढ़कर खंबे के। और साथ ही साथ अब बैठकर भी जो है तो शतरंज वगैरह खेले जाते थे, वो भी जो है तो यहाँ पर दिखाया गया है। चौसर, गंजफा और शतरंज शतरंज भी जो है तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर तस्वीर में। तो ये तमाम खेल उस वक्त जो है तो काफ़ी मकबूल थे, काफ़ी मशहूर थे ये तमाम खेल। अब हम यहाँ पर देखेंगे मज़ाहिब और नज़रियात कि उस वक्त जो है तो कौन से मज़ाहिब थे और उनके नज़रियात कैसे थे, वो देखना है। उस ज़माने में हिंदू धर्म और इस्लाम ये दो अहम मज़ाहिब थे और शिवाजी महाराज का मजहबी तर्ज अमल फ़राग दिलाना था, यानी वो बड़े दिल वाले थे। उन्होंने कभी जो है तो हिंदू और मुसलमानों में तफरीक नहीं की। इस ज़माने में एक आम नज़रिया था कि हर शख्स को अपने मज़हब पर अमल करना चाहिए और दूसरे मज़हब पर अपना मज़हब थोपने की सख्ती नहीं करना चाहिए। पाठशालाओं, मंदिरों, दीनी मदरसों और मस्जिदों को हुकूमत की जानिब से अतिये दिए जाते थे, यानी पैसा जो है तो उनकी मदद के लिए दिया जाता था। दोनों मज़ाहिब के मानने वाले एक दूसरे के त्योहारों में शरीक होते थे। वारकरी, महानुभाव, दत्त, नाथ रामदासी जैसे फ़िरके समाज में राइज थे। ये तमाम जो फ़िरके हैं, महानुभाव, वारकरी, दत्त, नाथ, रामदासी वगैरह, ये फ़िरके समाज में घूमकर लोगों को समाजी इसलाह करते थे, उनकी गलत आदतों को छुड़ा कर उन्हें मज़हब की तरफ रागिब करते थे। तो ये तमाम चीज़ें उस वक्त और यहाँ के मजहबी नज़रियात उस वक्त के जो है तो आप लोग समझ सकते हैं। अब हम उस वक्त की औरतों की जो है तो ज़िंदगी देखेंगे कि उस वक्त औरतों की ज़िंदगी कैसी थी। उस ज़माने में औरतों को मेहनत कशी की ज़िंदगी गुजारनी पड़ती थी। इनकी दुनिया मैका और ससुराल तक ही महदूद थी। मैका यानी माँ का घर और ससुराल यानी आदमी का, तो यहीं पर बस वो उतनी ही ज़िंदगी गुजारती थी। औरतों की तालीम पर कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी जाती थी। जैसे कि आज औरतों की तालीम पर, लड़कियों की तालीम पर तवज्जो दी जाती है, लेकिन उस वक्त औरतों की तालीम पर कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी जाती थी। कुछ मुश्तना औरतों ने हर्फ सनाशी शनासी, हुकूमती इंतज़ाम और जंगी महारतों में तरक्की हासिल की थी। यानी कुछ ही औरतों को जो है तो तरक्की मिली थी और उन्होंने ही जो है तो ये सब तमाम काम जो है तो किए थे, पढ़ने के काम, हुकूमत के संभालने के काम और जंगी महारतों के काम। जैसे वीर माता जीजाबाई, यसुबाई, महारानी ताराबाई, उमाबाई धाबड़े, गोपिकाबाई, पन्या शलोक, अहिल्याबाई होल अहिल्याबाई शामिल थी। ये औरतें जो है तो उस वक्त आगे आगे थी और इन्होंने जो है तो तरक्की भी की थी। लड़कपन में शादी यानी बाल विवाह, जैसे मैं बता चुका हूँ कि बाल विवाह काफ़ी था यहाँ पर, बचपन में शादी कर दी जाती थी। बेजोड़ शादी यानी कोई छोटा है कोई बड़ा है इसको देखते नहीं थे, बेजोड़ शादी हो जाती थी। मुंडन यानी सर के बाल मूंडने की रस्म थी। सती की रस्म भी जो है तो उस वक्त थी। कसीरुल अज़वाजी यानी एक से ज़्यादा बीवियाँ रखने का सिस्टम था। ये तमाम रस्म रिवाज उस वक्त थे और औरतों की ज़िंदगी को जकड़ कर रखा गया था, यानी उनकी ज़िंदगी को तंग कर दिया गया था और ज़िंदगी उनकी हैरान और परेशान जो है तो थी। 1630 से 1810 तक इन पौने दो बरसों पर मुहीत अरसे को आमतौर पर मराठा शाही कहा जाता है। इस दौर के मुख्तलिफ़ फ़नून का हम जो है तो अब आगे जायज़ा लेंगे। यानी डेढ़ से पौने दो सौ साल पकड़ कर चलो कि मराठा हुकूमत को जो है तो तस्लीम किया जाता है कि उनकी हुकूमत कितनी थी। हम लोग जो है तो बहुत सारी जगहों पर घूमने गए होंगे, तो जैसे हम लोग जाते हैं मुंबई में भी गेटवे ऑफ इंडिया जाते हैं, हाजी अली और बहुत सारी इमारतें जो है अंग्रेज़ों के वक्त की और उससे पहले की भी जो है तो बनी हुई इमारतें हैं। तो ये इमारतें जो है तो उस वक्त के फ़न तामीर का हमें बताती हैं। इसी तरह शिवाजी महाराज के दौर में भी बहुत सारी चीज़ें जो है तो बनाई गई और बहुत सारे मंदिरों को तामीर किया गया। लाल महल की तामीर हुई, किला रायगढ़ बनाया गया, राजगढ़ की तामीर हुई और कई बहरी जो किले हैं उनको भी जो है तो बनाया गया। हीरोजी इंदौलकर इस ज़माने का मशहूर माहिर तामीरात था, यानी हीरोजी इंदौलकर उस वक्त तामीर करता था नई नई चीज़ें, मशहूर था उस काम में। गांव बसाते वक्त जहाँ तक मुमकिन होता रास्ते जाविया कायमा बनाते जाते थे। जाविया कायमा यानी नब्बे दर्जे का दर्ज जाविया। किनारे पर पत्थरों का तामीरा तामीरी काम होता था और किनारे पर पत्थरों को रखा जाता था। नदी के किनारे पर घाट की तामीर होती थी। पेशवाओं के दौर में बीजापुर और अहमदनगर जैसे जैसे पानी का इंतज़ाम पूना शहर में भी किया जाता था।
पेशवाओं ने ज़ेर ज़मीन नल, छोटे छोटे बंद, बागीचे, हौज़ और फव्वारे वगैरह तामीर किए। पूना शहर से नज़दीक हिटर पसर के इलाके दिवे घाट में मस्तानी तालाब फ़न तामीर के लिहाज से काफ़ी मशहूर है, अहम है। यानी यहाँ पर सब बताया गया है कि किस तरह गांव जो है तो बसाया करते थे और गांव में सड़कें वगैरह के किनारे किस तरह से सब काम किया जाता था। नलों को जो है तो ज़ेर ज़मीन यानी पानी ज़मीन के नीचे से नलों का सिस्टम था। छोटे छोटे बंद बागीचे वगैरह भी जो है तो बनाए जाते थे। हौज़ और फव्वारे वगैरह भी जो है तो लगाए जाते थे। ये तमाम काम जो है तो उस वक्त किया जाता था ताकि अच्छी तरीके से सब काम सिस्टमेटिक हो जाए। यहाँ पर यही सब बताया गया है। अब पूना शहर में आप लोग देख सकते हैं, पूना शहर का नक्शा भी दिख रहा है आप लोगों को। पूना का काशनी वारवाड़ा, विश्राम बागवाड़ा, नासिक का सरकार वाड़ा, कोपर गांव का रघुनाथ पेशवा का वाड़ा, सतारा के छत्रपतियों के वाड़े, ये तमाम चीज़ें उस वक्त तामीर की गई। इनके अलावा वाई मैन मेनवली, टोके, श्री गोंदे, पंढरपुर वगैरह के पुराने वाड़े अहद वस्ता की सकाफ़त की अलामत है, है ना। उस वक्त के महल्ले ये उस वक्त के सब अहम है। बाड़ों की तामीर में कच्ची और पक्की ईंटों का इस्तेमाल किया जाता था। लकड़ी के खंभे, शहीतर, तख्ते, तराशे हुए पत्थर, कमाने, उम्दगी से आमेज़ किया हुआ चूना, नालीदार कोयलू की छत, कवेलू की छत, कीचड़ और बांस के इस्तेमाल इन तामीरात में होता था। बाड़ों की सजावट और आराइश के लिए तस्वीर कशी, रंग आमेज़ी यानी रंग देना उनको, लकड़ी के नक्काशी और आईनों का इस्तेमाल जो है तो उस वक्त किया जाता था। यानी इन महलों को, इन बाड़ों को बनाने के लिए ये तमाम काम जो है तो उस वक्त होते थे, जो यहाँ पर बताया गया है। अब उस वक्त जो शिवाजी महाराज के वक्त में मनादिर जो थे, मंदिर, वो हम देखेंगे। शिवाजी महाराज के अहद में मनादिर या द्वी अहद के हिमाड़ में पंती तर्ज के हैं। उस वक्त के जो मनादिर बनाए गए हैं वो यादवी अहद के हिमाड़ पंती तर्ज के जो है तो मनादिर बनाए गए हैं। कोल्हापुर के अंबाबाई का मंदिर का शिखर कल्स जिसे कहते हैं, ज्योतिबा के पहाड़ों पर मंदिर, शेखर शंगनापुर का शंभू महादेव, वेरल के गरश नेश्वर के मंदिर फ़न तामीर का उम्दा नमूना है। ये जो तीन मंदिर को मैं बताया हूँ, वो जो है तो उम्दा नमूना है मंदिरों का। तस्वीर में भी आप लोग देख सकते हैं। अम्बाबाई का मंदिर और ज्योतिबाई के पहाड़ों पर मंदिर, शेखर शंगनापुर का शंभू मंदिर वगैरह वगैरह। इसी तरह प्रतापगढ़ पर भवानी देवी का मंदिर, गोवा में सप्तकोटेश्वर का मंदिर शिवाजी महाराज ने तामीर किए। पेशवाओं के दौर में नासिक में कालाराम का मंदिर, त्र्यंबकेश्वर का शिव मंदिर, गोदावरी परवर नदियों के संगम पर वाक़ काय गांव और टोके में शिव मंदिर, निवासे में मोहनी राज मंदिर वगैरह जो है तो तामीर किए गए। घर्षनेश्वर मंदिर भी जो है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो मंदिर वहाँ पर बनाए गए शिवाजी महाराज के दौर में। अब हम देखेंगे घाट के बारे में। नदियों पर जो संगम होता है, उनका जो मिलाप होता है, उस जगह पर घाट तामीर किए गए और पत्थरों को तराश कर घाट पर मराठा शाही अहद की अहम खसूसियात है ये सब। वहाँ पर घाट जो है तो तामीर किए गए। इस अहद के सबसे ज़्यादा काबिल दीद घाटों में गोदावरी और परवरा नदियों के संगम पर टोके घाट है। टोके घाट का आप तस्वीर भी यहाँ पर देख रहे हैं कि वो टोके घाट जो है तो किस तरह से दिखाई दे रहा है। पुख्ता तामीर की हुई सीढ़ियों की कतार मुकर्ररा फासले पर एक एक जैसे फासले पर रखी गई है, जिसकी वजह से पूरे घाट का हुस्न खुलकर सामने आता है। पानी के बहाव के साथ घाट खस्ता ना हो जाए, इसलिए मुतय्यना फासले पर बड़ी बड़ी बुर्जियाँ भी जो है तो तामीर की गई है पत्थरों की। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो घाट को बेहतर बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए जो है तो किया गया। ये फ़न तामीर का एक उम्दा नमूना है। अब हम यहाँ पर देखेंगे उस वक्त की मुसव्वरी, यानी कि तस्वीर बनाना। किस तरह से उस वक्त तस्वीरें बनाई जाती थी, मुसव्वरी की जाती थी, ये जो है तो अब हम देखेंगे। पेशवाई दौर में जो है, शनिवार वाड़े के दीवारों पर बनाई गई तस्वीरें बहुत अहम हैं। इसी दौर में राघो, तानाजी, अनुपराव शिवराम मानकोजी जैसे अहम मुसव्विर हो गुज़रे हैं। सिवाई माधवराव पेशवा के अहद में गंगाराम तांबटप और एक नामवर मुसव्विर था। तस्वीर में आप लोग जैसा कि सब देख सकते हैं कि कौन कौन से मुसव्विर जो है तो उस वक्त थे। पेशवाओं ने फ़न मुसव्विरी की हौसला अफजाई की, यानी शिवाजी पेशवा जो दौर थे, बाजीराव अव्वल, बाजीराव दुवम, माधवराव, ये सब तमाम जो पेशवा थे, इन्होंने मुसव्विरी को काफ़ी अहमियत दी। और पेशवाओं के अहद में पूना, सतारा, मेनुली, नासिक, चांदौड़ और निपानी इलाकों में काफ़ी जो है तो इन तमाम कामों पर जो बाड़े बनाए गए थे उन दीवारों पर भी जो है तो तस्वीर तस्वीरें बनी हुई थी। पांडेश्वर, मोरगांव, पाल, बनोड़ी, पूना के नज़दीक पाषाण वगैरह जैसे मकामात पर भी जो है तो मंदिर मंदिरों में वहाँ पर उनकी दीवारों पर तस्वीरें बनाई गई थी। तो ये सब तमाम काम जो है तो तस्वीरें बनाने का उस वक्त थे और ये तमाम लोग जो है तो उस वक्त के मशहूर मुसव्विर थे, यानी तस्वीर बनाने वाले। इस ज़माने में तस्वीर के मौज़ूआत दस अवतार, गणपति, शंकर राम, पंजायतन और विदर्भ के जामूद के जैन मंदिर में जिन सवाने, पुरानों पुरानों की कहानियाँ वगैरह हुआ करते थे। जो मौजू होते थे कि किस मौजू पर तस्वीर बनाई जाएगी, तो ये तमाम मौज़ूआत थे। जैसे गणपति पर, शंकर राम पर, विदर्भ के जामोद के जैन मंदिर में जिन सवाने, पुरानों की कहानियाँ, इन तमाम पर जो है तो तस्वीर जो है तो बनाई जाती थी उस वक्त। ये तमाम चीज़ों को ध्यान में रखा जाता था और वह उनके ही बारे में तस्वीरें बनाई जाती थी, जैसा कि आप लोग देख भी सकते हैं कि कैसी जो है तो यहाँ पर तस्वीरें बनाई गई हैं। रामायण, महाभारत, त्यौहार और तकरीब पर मबनी भी जो है तो तस्वीरें होती थी, आप लोग देख सकते हैं। रामायण, महाभारत वगैरह ऐसी तस्वीरें भी जो है तो उस वक्त बनाई जाती थी। पोथियों पर की तस्वीरें, छोटी तस्वीरें, शख्सी तस्वीरें, यानी किसी शख्स की तस्वीर, वाक़यात पर मबनी तस्वीर भी जो है तो बनाई जाती थी, यानी कोई घटना हो गई है, कोई वाक़या हो गया है तो उसके ऊपर भी जो है तो तस्वीरें बनाई जाती थी। अब हम देखेंगे संग तराशी के बारे में। पहले हम समझ लेंगे कि संग किसे कहते हैं। संग यानी पत्थर और तराशी यानी उसको तराशना खूबसूरत के साथ उसको साइड से, बारीक बीनी से उसको छोटे छोटे औजार से उसको काटना ताकि अच्छी तरीके से मूर्तियाँ बन सके, तस्वीर जो है तो बन सके, ये काम जो है तो उस वक्त किया जाता था। शिवाजी महाराज के अहद में शिवाजी महाराज के कर्नाटक हमले के वक्त मलम्मा देसाई से मुलाकात के मुजस्समे भी जो है तो बनाए गए थे।
भुलेश्वर मंदिर की संग तराशी भी जो है तो काफ़ी मशहूर है। शख्सी मुजस्समे यानी मूर्तियाँ, मुजस्समे, स्टैचू जिसे हम कहते हैं, वो भी बनाए जाते थे। जानवरों के मुजस्समे भी बनाए जाते थे, जैसे हाथी, मोर, बंदर वगैरह। टोके के मंदिर के मुजस्समे और इसके बाहरी हिस्सों की संग तराशी, पूना का त्रिशुंड गणपति मंदिर, मध्य प्रदेश में अहिल्याबाई होलकर की छतरी, निवासे में मोहनी राज मंदिर के फ़न संग तराशी अहम है। ये तमाम चीज़ों को आप लोग यहाँ तस्वीर में देख भी सकते हैं। तो ये तमाम संग तराशी उस वक्त की गई, पत्थरों को जो है तो काट कर जो है तो उसको तराश कर जो है तो बनाया गया ये तमाम चीज़ें। अब यहाँ पर धाती मुजस्समों के बारे में बताया गया है। जो पेशवा थे, जैसा कि मैं पेशवाओं के नाम इससे पहले मैं बताया, तो उनके दौर में पूना की पार्वती के मंदिर में पार्वती और गणपति की मूर्तियाँ पूजा के लिए तैयार करवाई गई थी। इसी के साथ लकड़ी की नक्काशी वाले मुजस्समे भी तैयार करवाए गए थे। तो ये तमाम चीज़ें आप लोग देख भी सकते हैं। ये तमाम काम जो है तो उस वक्त किए गए थे, ये धाती मुजस्समे इन्हें कहा जाता है। अब हम देखेंगे उस वहाँ के अदब के बारे में। संतों का अदब, पुराणों की दास्तानें, तनकीदी अदब, शेर, अभंग, किताबें, शेरी दास्तानें, सुवानी कहानियाँ, संतों की सुवाने, शायरी, आरतियाँ, पोवाड़े, बखर, तारीखी खतूत वगैरह इस ज़माने के अदब में शामिल है। ये शायरी है, कहानियाँ हैं, अफसाने हैं, जैसा कि उर्दू अदब में तमाम चीज़ें होती हैं, नज़में होती है, गज़ल होती है, तो ये सब उर्दू अदब कहलाता है, यानी साहित्य जिसे कहते हैं। तो उर्दू अदब में तमाम चीज़ें होती है, इनसे मिलकर जो है तो अदब बनता है। तो मराठी में भी जो है तो ये तमाम चीज़ें शामिल होती है। और उस वक्त में भी जो है तो बहुत सारी शिवाजी महाराज के दौर में ये सब तमाम चीज़ें थी। तो उस वक्त का अदब ऐसे ही था जैसे संतों का अदब था, पुराणों की दास्तानें थी, तनकीदी अदब था, शेर कहते थे लोग, अभंग कहा जाता था, किताबें लिखी जाती थी, शेरी दास्तानें होती थी, सुवाने कहानियाँ होती थी, संतों की सुवाने होती थी, संतों के बारे में मालूमात होती थी, शेर व शायरी होती थी, आरतियाँ होती थी, पवाड़े कहा जाता था किसी की तारीफ़ में, बखर होती थी यानी ख़बरें होती थी इसमें, तारीख़ी खतूत होते थे यानी लेटर्स वगैरह होते थे। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो उस वक्त के अदब में शामिल होती थी और इन तमाम अदब की वजह से हमें उस वक्त के दौर की मालूमात भी जो है तो मिलती थी।
फ़न ड्रामा या नाटक जिसे हम कहते हैं ड्रामा या नाटक से आप बखूबी वाकिफ़ हैं। जुनूबी भारत के तंजावुर में सत्तरवीं सदी के अवाखिर में यानी आखिर में मराठी नाटकों का आगाज़ हुआ। शरफूजी राजा ने इस फ़न की हौसला अफजाई की। इन नाटकों में गाने और रक्स को बड़ी अहमियत थी, यानी उस वक्त जो है तो ड्रामे या नाटक को काफ़ी अहमियत थी। जुनूबी भारत में भी जो है तो इसे अहमियत दी गई और शरफूजी राजा ने इसकी हौसला अफजाई की, यानी इसे जो है तो बढ़ाया। तो यहाँ पर फ़न और ड्रामे के बारे में भी आप लोग समझ गए, तसावीर में भी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर हमने पूरी समाजी ज़िंदगी जो थी Maharashtra के लोगों की शिवाजी महाराज के दौर में ये मालूमात हासिल कर ली है। अब आगे जो है तो बहुत सारी मश्कें दी हुई है, कुछ उसमें सवालात के जवाबात दिए हुए हैं, कुछ सरगर्मियाँ करना है आप लोगों को। आप लोग अपने उस्ताद की मदद से ये तमाम काम जो है तो कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अगले सबक लेकर मैं आप लोगों के सामने हाजिर होऊंगा और जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।
उम्मीद करता हूँ कि इस सबक के तमाम ही जो पॉइंट्स थे वो आप लोगों को समझ में आए होंगे। इस सबक के आखिर में बहुत सारी मश्क दी हुई है, सवालात के जवाबात दिए हुए हैं। आप लोगों का काम जो है तो उसको करना है।